सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं यह वीडियो आज एक अच्छे शेयर से बना रहूं और यह जो शेयर है वो शेयर डेट फिरी शेयर है मैं इसे पिछले दो और तीन महिने से बनाते जा रहा हूं इस वीडियो को और लास्टाम भी वीडियो बनाया था मैंने कहा था यह शेयर 40% डाउन है अभी भी अपने हाई से आप इसे शेयर को खरी दिये एकुमलेट करिये और यह आपको फ्यूचर में बहुत अच्छा चीजन रिठाइब है कि हम एक अच्छे शेयर में लॉंग्टरम के लिए बने रहा है तकि अच्छा प्रॉफिट गेन होने को मिले तो यही है लॉंग्टरम की इन्वेस्टमेंट्ट्स कहते हैं कि अगर हमें अच्छा शेयर कम दाम पर मिल रहा है ऐसी उचाही पर भी तो हमें ले जरना चाहिए, ऐसी शेर, अब हम हम खरीदेंगे, मार्कें पर नीचे जाएगी वो शेर बंकिर हम हम खरीदेंगे, और यब हम फरीट नीचे गर से भीज रहे हैं, उससे नीचे मिल रहा है अगर वो शेयर तो हमें उस शेयर को एकुलमेट करना चाहिए अगर fundamentally strong है तो मैंने एक ऐसे शेयर से लिटी बाते करने वाले हैं मैं बताऊँगा आपको दिखाऊँगा कि मैंने ये शेयर आपको बताया था उसके बाद ये थोड़ा और नीचे गया था और मैंने कहा था कि इसे एकुलमेट करिये आपको अच्छा प्रॉफित होगा तो वो ही आज हम उसके उपर बात करने वाले हैं तो बट बिफोर देट आपसे रुक्रेश्ट करना चाहूँगा कि आप अपने खुद के चैनल जो आपको खुद के चैनल ये बहुत सो फिंदेश बजाए इसे सब्सक्राइब करिए शेयर करिए फैमिली फ्रेंस के साथ एस वेल हैं हमारी इस वीडियो को आप अभी देख रहे हैं लाइक कमेंट करिए शेयर करिए अगर किसी वीडियो पर आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे बताईए मैं उसके उपर आपको फंडमेंटर अनलेसिस करके अपनी राय देना पसंद करूँगा तो आईए व वीडियो है किस शेयर से लेटी थी यह थी बजाज फिंसर्व से लेटे तो बजाज फिंसर्व आपको मैंने इस सभी उससे पहले मैंने आपको वीडियो बटाया था और बताया था कि यह बीटू शेयर है बहुत कम दाम पर आपको मिल रहे हैं आप खरी लीजे 40% के चाहश देखिए आज का परफॉर्मेंस है आज शेयर ने 725 रुपे की जंप मारी है मतला लगभग 10% की जंप है बंडे का चार्ट पैटन है ओके 5 देज का चार्ट पैटन देख लीजिए वन मंत का चार्ट पैटन देख लीजिए ओके 6 मंत का तो पहले बाद में दिखाता हूं प खरी दिए खरी दिए क्यों खरी दिए क्योंकि यह अभी 40% डाउन पर है इसका जो अभी जो इसकी मार्केट वेल्यू है मला 52 जो हाई था इसका लगभग 10,000 रुपे के आसपस 9,950 का 52 रुपी खाई था ओके और जब जहां सब शेयर चल चुके थे सब शेयर भाग चुके यहां पर मैंने आपको वीडियो बना के चिताया था मैंने आपको बताया था कि इस शेयर को एकुमिलेट कीजिए फ्यूचर में बहुत अच्छा रिटन देगा तो अब क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए कुछ और पेरामेटर्स देख लेते हैं देखिए रिटन क रिटन का प्रोफाइल कि इतना अच्छा है एक दिन 10 परसें वन वीक 17 वन मन से भागे जारा वन मन से पहले वीडियो बना दिया था वह बताया था भाई खड़ी लीजिए खड़ी लीजिए वोके 43.46 थी मन्स में 35 6 मन्स में 81 परसें और 10 यर्स में देखिए अठार है तो 5 पांच साल से रिजर्व इसके बढ़ते जा रहे हैं और लगबग 34.55-a6 करोड रूपी के रिजर्व है ओके 50 50 का एक बहुत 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 बैतरी इन शेर है लॉंग टर्म बॉराइंग जीरो है शॉट टर्म बॉराइंग जीरो है मतलब डैट फिरी शेर है ओके बजाट जो कि आज भाग एक महीने से वह भागते जा रहा है उसकी इसमें लबब 52-53% की हिस्सेदारी है क्योंकि यह पेरेंट्स कंपनी है बाप है यह बजार फाइनेंस का ओके इन्वेस्टमेंट की बात किया है ते 340 करोर रुपे के इस कंपनी ने इन्वेस्ट किया है अभी और जरूर कम होते हुँ दिखाई जया रहा बट फिर भी पांच करोर रुपे के आसपास का यहां पर कैश इन्वेस्टमेंट्स किसमें करती है यह बिजनस करती है यहां पर से मार्केट गिर गया तो क्या होगा कि अभी आप का हो जाएगा लॉस तो अभी चांसिस है देखिए इसका 52 वीक हाई कितना है तो अभी पंद्रेसो पॉइंट से यहां पर अभी रहे है बट मैं आपको अभी सजेशन नहीं दूँगा मैं आपको पता हूंगा न आस पास चल रहा है और कोरोना के केस दुबारा बढ़ते जा रहे हैं और मार्केट डो जोंस भी आप देख रहे तो पिछले दो तिन दिन से गिर रहा है तो थोड़ा सा समल के अभी इन्वेस्ट करिएगा किसी भी शेयर में जल्दबाजी करिये मत मौका जरूर मिलेगा अ अगर आप यहां पर अभी खरी ले तो आपने यहां पर खरीदा कल की डेट में मार्केट गिर गया तो आप यहां पर अटके रहा जाएंगे ओके शेयर बढ़ेगा अभी अगर आप यहां पर भी खरी सकते हैं कोई बुरा ही नहीं है आपको पांच-दस साल आपर का अगर आपका वीजन शॉट्टम है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अभी इसमें अभी इन्वेस्ट बिल्कुल भी मत करिये क्योंकि यह शेयर थोड़ा जरूर गिरता हूँ हमें नजर आएगा आने वाले टाइम में कभी भी गिर सकता है कल की रेट में गिर सकता ह अभी चैनल मार्केश को कहीं अभी जिस लेवल सकता है जिस तरीके से क्यान के केसिजे मांप और अभी तक के वेक्सीन आई है काफी सारी बटा अभी तक डिस्ट्रीश कुरोनिये निवा कर अर दिसंद ख़एं थर्ड फेस्ज दुबार शुरू होते जारें डिफरें अगर आपको एक साल बाद भी मौका मिलता है और आप नीचे से खरीदते है तो आपको इससे अच्छा रिटन मिल जाएगा बट अगर आपने अभी खरीदा और ये शायद एक दिन भागा और फिर उसके बाद गिर गया तो आपको जो लॉंग टम के प्रसपेक्टर से इतना कोई फर्खनी पड़ेगा यहां पर भी आ जाते तो वही प्रॉपिट में बट क्योंकि लॉंग टम में एक क्या होता है कि देखिए हमेशन ऊपर जा नहीं है उपर जा नहीं है इसे यह दहाएगा यह आठ जार पे नहीं रहेगा इसे पंदरा भी होगा यह बीस भी होगा तो यह अकब होगा, दो साल भी लग सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पंदर पांस साल भी हो सकते हैं, तो अगर आपको इसे अगर इन्वेस्ट करना भी चाहते हैं, तो एक बार अपने फाइनिश एडवाइजर से जरूर पूछ लीजेगा, क्योंकि यह मैं जो वीडियो बना इसलिए बना रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था, जब यह 6,000 रुपे था, आज जुबारा बता रहा हूँ, जब यह 85,000 रुपे हैं, और आगे भी मैं इसके उपर वीडियो बनाता रहूंगा, जब जब मुझे लगेगा, कि हाँ मुझे आपको इस शे पैसा है, फैनने अडवाइसर ज़रूर कंसर कर लिजिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक कमें शेयर कर लिजिएगा, इस वीडियो को, और बाकी हमारे इस चैनल को सब्सकाइब कर लिजिएगा, बैल आइकन को रिट कर लिजिएगा, ताकि नोटिफिके आपको आती रहे है हमारी शेयर बजासी लिठी, तो थैंक यू सो मच दोस्तों, गोड ब्लेस,